नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटुब चैनल देवजी के ट्रिक्स में तो दोस्तों आम लोग यहाँ पर अमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट सॉल करेंगे जहाँ पर आपके 75 प्रसने यह प्रैक्टिस सेट नमर आपका 201 है इसके पहले आपके 200 प् चलते हैं स्टार्ट करते हैं यह घटना चक्र जोकि आपके आईवए प्रसन सॉल करा रहे थे अभी लगबल दो तीन पार्ट में तो आपके यह जो आईवए प्रसने आपके कंप्लीट हो चुके हैं और जितने बच्चे यहाँ पर जुट चुके हैं सभी लोग बता दीज प्रकाव में भारतेंदु हरिश्चंद ने कौन सी पत्री का प्रकासित की थी बताए भाई भारतेंदु हरिश्चंद ने कौन सी पत्री का प्रकासित की थी भारतीन हरिश्चंद ने तो याद रखेगा कि भारतीन हरिश्चंद ने आपकी 18cken 69 में कवी वचन सुधा पत्रिका निकाली थी ठीके ऑप्सण रैट जिसका जवाब आपका E आ रहे है ऑप्सण रैट अपका A सही हो जाएगा ठीके या 1868 में कईवचन सुधा पत्रिक आपकी निगाली थी ठीके और नेश कोशुन को आते हैं कोश्चन आप से अगला पूछा गया यह पर एक ही समय में वरतमान इसके लिए आपको यहां पर कह सकते हैं क्या बोलेंगे से एक ही समय में वरतमान इसको क्या मोलते हैं तो एक ही समय में वर्तमान के लिए जो आपका सब्द बनेगा वह उपका हो जाएगा option right जिसका जवाब CRI बिल्कुल सही है समसमाईक समसामईक यह वह आपका हो जाता है समझ मैं आ गया अच्छा यहाँ पर कह सकते हैं कि जैसे जीवन भर के लिए होता है आजीवन सब्द प्रयोग करते हैं लेकिन इसका जवाब हो जाएगा C नमबर आपका हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजिए आपर question आप से अगला पूछा गया है कहर आप से गाजीपूर में बोली जाने वाले पुर्म बोली कौन सी है गाजीपूर में बोली जाने वाली बोली आपकी कौन सी है गाजीपूर में option right option right आपके यहाँ पर B हो जाएगा भोजपूरी ठीके उत्तर प्रदेश में सरवाधिक बोली जाने वाली आपकी जो कह सकते हैं वो आपकी हिंदी के बाद देखा जाए तो आपकी भोजपुरी भी आपकी आ जाती है पुर्वांचल छेत्र में अदिकतर देखा जाए तो पुर्वांचल छेत्र में अदिकतर आपकी भोजपुरी बोली आती है ठीक है चलिए नेस कोशन को आते हैं कोशन आप से अगरा बेरि नाइस ऑप्सन राइट ऑप का B हो जाएगा जिसका जवब भाराई बिल्कुल सही है डेव जो महाना है आर्था आत्ध यहां पर आप जो क्रेंड़ का B हो जाएगा ठीक है माहना है जो यह कह सकते हैं महाद्यों बूल सकते हैं तो इस प्रकास से option right आपके याँ पर d कर्मधारे समास है ठीके कर्मधारे समास हो जाएगा चलिए निस कोशिन को आते हैं कोशिन आप से एकला पूछा गया है पर कहराब से चंद सास्त के आधि प्रणेता थे चंद सास्त आधि के प्रणेता कौन थे भई ये कौन थे आपके चंद सास्त के आधि प्रणेता कौन थे बिहारी, बालमीकी, रिस पिंगल या केशों दास राइट अंसर आपका सी हो जाएगा पिंगल रिसी ठीके पिंगल रिसी आपके हैं जो की स्छंद सास्ति के आद प्रण लेता आपके हैं ठीके चलिए नेश कोस्चन कहाते हैं कोश्चन आप कावगरा पूछा गया है, पार्थिव सब्द का रथ किस्से है, तो भाई पार्थिक मतलो दो है जिसका सम्मंद प्रतवी से हो, जिसका जवाब DRI बिल्कुछ सही है, जिसका सम्मंद प्रतवी से है, उसे पार्थिव कहते हैं, ठीके, चलिए, नेस कोश्चन का सेवन का ओप्शुन राइट पता है सब लोग किसो की रचना है कि ऑफिशन राइट है कि का कभी हो जाएगा जिसका जवाब यहां पर बिया रहा रहा है बिल्कुल सही है चली himat question का आते है क्उर्ष के आपके प्रिवर्टन कीजिये ापर इस्त्रई लिंग आपको बनाना है तो इसका बाई क्या बन जाएगा इसित्रे लिंग सभी का जवाब एक साथ आना चाहिए ठठेरे सब्दिका लिंक परिवतन हो जएगा C, ठठेरीन क्या हो जएगा भई ठठेरीन हो जएगा option right आपका C हो जएगा, चलिए आपर सही है सभी का, चलिए इस question का आते हैं question का जवाब दीजिए सकल का अर्थ क्या होता है सकल का अर्थ सकल का अर्थ क्या होगा संपूर होगा, टुकडा होगा कल सहीत होगा या आकरती होगी तो वही सकल सकल का अर्थ आपका टुकडा होता है जबकि वो जो आपका सकल होता है देखिए ये सकल का अर्थ हो यह हो जाएगा लेकिन यहीं पर अगर ये सकल होता तो इस सकल का अर्थ हो जाता संपूर हो जाता देखिए दूनों में अंतर सा और सा का है इस सका अर्थ आपका टुकडा होता है और इस सकल का अर्थ होता है आपका संपूर तो जिसका जवाब यहाँ पर B आया है, उसका जवाब बिल्कुर सही है, टुकोडा हो जाएगा, ठीके, चलिए नेस कोश्चन का आती है, कोश्चन आप से गलब पूछा गया है, चलिए आपको यहाँ पर बताया गया, पत्थर को जोंक नहीं लगती है, यहाँ पर बताईए मुहावरा आपका ह हाठी पर कोई प्रभाव नहीं होता है, आपका D सही हो जाएगा, जिसका जवाब यहाँ पर D आ रहा है, बिल्कुर सही है, ठीके, D हो जाएगा, हाठी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीके, चलिए नेस कोश्चन का जवाब दीजिए, यहाँ पर कोश्चन आप से ताकि आपको लगे कि नहां यह प्रस्णा आपको आते हैं जो आप पढ़ रहे हैं वास्त्विक्ता यही है कि ऐसे ही प्रस्णा आपको आते हैं ठीके तो विहंगम द्रस्टी मतलब होता है आपका विल्कुल सही ऑप्सन रेड़ अपका D सरसरी नजर होती है ठीके सरसरी नज रही वह संधया सुन्दरी परिसी धीरे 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 इन प्लक्ति प्किछे बारा की जवाब बताईए यहां पर क्या हो जाएगा कि सब्वार्पकत किया यहां जो आपकी किए और यहां पर देखो आपको दिआ गया आह दिया लॉसान का समय में आसमानoso step 6 し इसका मतलब मेक की तुलना आपकी उतरना से अर्थात इसे निर्जीव को भी सजीव माल लिया है जब कभी निर्जीव को सजीव माल लेते हैं तो उसे बोलते हैं मानवी अलंकार जिसका डिया रहा है बिल्कुल सही है मानवी अलंकार आपके यहां पर हो जाएगा ठीक है कुछ दूसरा हो जेगा अगला है विडावला पर्यावाची सब्द है विडावला पर्यावाची सब्द है किसका है कि तेरा का जवाब विडावला पर्यावाची याद रहे कि विडावला पर्यावाची है आपकी option रड़ाप के C जिसका जवाब यहां पर C आ रहा है इंद् गालियोग निश्चीत संदाये या पुरवाक्य का अतरिक्त भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है उससे कहते हैं जिनका प्रयोग निश्चित सब्द समदाय या पूरे वाकिका अत्रिक्त भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है उसे कहते हैं क्या कहते हैं यहाँ पर यहाँ पर जवाब आने सुरू हो गए हैं और 14 का जवाब यहाँ पर जो आपका सही हो जाएगा वह आपको हो जाएगा D आपका निपात ठीके भाई जिसका प्रियोग निश्चित सब्द समदाय या पूरे वाकिका अत्रिक्त प्रभार भाव देने के लिए होते हैं हमने आपको बताया था निपात निपात में हमने आपको बताया था जिसका भाव आपका आ जाता है इनको अब लोग निपात बोलती है ठीक है रट लीजी कोशन डी नमबर आपका सही हो जाएगा चलिए नेस्ट कोशन का जवाब दीजी यहाँ पर कराप से अंस और अंस इन दोनों में आपका अंस का मतलब क्या होता है और इस अंस का मतलब क्या होता है नजर वाला अंस मत बोल देना भाई ठीक है अंस यहाँ पर अंस मतलब आपका इस अंस का मतलब कंदा होता है और इस अंस का मतलब आपका भाग होता है ठीक है सही है जिसका जवाब B आ रहा है बिल्कुल सही है इसका अंसर आपका B हो जाएगा अन्सकार्थ भैई अलि मतलब क्या होता है जिसका जवाब आपका D हो जाएगा जिसका जवाब D आ रहails है कुछ सही है अली और अली दोनों का अर्थ आपका क्या हो जाएगा डी नमबर आपका सही हो जाएगा चलिए नेस कोशन का जवाब दीजिए आपर कोशन आप से अगरा पूछा गया है कि हिंदी आकरती की द्रस्टी से निम्लिकित में से किस प्रकार की भासा है यह भी आपका हो जाएगा सी जिसका जवाब से आया है सिलस्ट यूग आत्मक ठीके सिलस्ट यूग आत्मक है मतलब कि आदुनिक भारती आरे भासाओं का विकास अब्रंस से हुआ था और दस्वी सताब्दी तक आते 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 आदुनिक आरे भासाओं ने अपनी अब्रंसों से अल बाई सही जवाब दीजिए इतने प्रेक्टिस इट लगाने के बाद भी आप लोग सही जवाब नहीं देते हैं मर्यादा किस युग की प्रसिद पत्रिका है अठारा का जवाब बिलकुल सही है और अप्सन राट आपका D हो जाएगा दिवेदी युग की है ठीके मर्यादा पत्रिका का जो पहला अंक निकला था आपके 1910 हिस्वी में आपका प्रकासित हुआ था मदन मोहन मालवी के पुत्र थे आपके क्रश्न कांत मालवी के ठीके संपादक में प्रयाग इलहाबाद में आपका हुआ था तो यहाँ पर D नमर आपका हो जाएगा दिवेदी युग चलिए नेस कोशिन का आते हैं कोशिन आपका है सरा सर में कौन सा समास है जवाब दीजी भई सरा सर में कौन सा समास है इसका जवाब बिलकुल आना चाहिए तुरंत सरा सर में कौन सा समास है देखो यहाँ पर सरा सर अथा दुरुक्त वाला है और जब दुरुक्त वाले होते हैं जैसे धाड़ा धाड़ दिनो दिन कहीं ना कहीं इस परकार के जो वड़ होते हैं वो आपके किसमें होते हैं आपके अब्वे में होते हैं तो 23 option right आपका यहाँ पर C हो जाएगा अब बहुत समास ठीक है जिसका जवाब यहाँ पर C आ रहा है बिल्कुत सही है आपका यहाँ पर अब बहुत समास हो जाएगा ठीक है चलिए इस question कहाते हैं पूश्चा आप से लाए है वह अगले साल आएगा इस वाकि में कौन सा कारक है वह अगले साल आएगा कौन सा कारक पूछा है यहाँ पर 24 का तो म्याइं कॉंड हो जाएगा अगले साल आएगा मतलब कह सखते हैं अगले साल को आएगा है n तो मतलब कह सहते हैं एहन देश और काल्ष अब कीрод Just होते हैं यहाँ पार GHC न अबर यहाँ पर सी जिसका जवाब आपका C अधिकरन कारक क्योंकि देश और जो काल होता है स्वयम आपका अधिकरन कारक होते हैं ठीक है तो इस प्रकास से यहाँ पर आपका C हो जाएगा चलिए अगला जब आप यहाँ पर पूछा गया आपसे जो कि आपको क्रम बग्द में आपको लगाना है इनको प्रतियो ताकि फोटो अस्विक्रत होने पर उसे वापस भेजा सके इस प्रकास से होगा बी नमबर इसका हो जाएगा बी नमबर मतल करे सकते हैं कि रा वा या ला इस प्रकास से आपका बनेगा ठीक है ला इस प्रकास से आपका बनेगा तो इसका नमबर इसमें आप लोग मैच कर ल दिखना है पहला तो यह हो गई ही और यह आपका अंती होगा इनके बीच में परिवर्तन होगा इस प्रकास से क्रम से लिखेंगे रा वा या ला लिखेंगे ठीके चलिए अगला जवाब दीजिए यहां पर दिया गया है नहीं अपना आप में विश्वास डगमगाने दिया बैठे हैं इस वाकि में कुर्सी सब्द किस कारक में है कुर्सी पर मास्टर जी बैठे है इस वाकि में कुर्सी सब्द किस कारक में है 27 का जवाब दीजिए 27 का जवाब क्या हो जाएगा भई यहां पर 27 का जवाब यहाँ पर D हो जाएगा अधिकरण कारक ठीक है अब का कुर्सी पर मास्टर जी बैठें इस वाकि में कुर्सी सब्द अधिकरण कारक में है ठीक है अधिकरण सब्द कारत क्या होता है आधार यह कह सकते हैं आसरे ठीके तो यहां पर में या पर आपको मिलता है कुर्सी पर या पर में कह सकते थे या पर जहां में और पर होते हैं आपके अधिकरण करण पर होते हैं ठीके तो 27 का जिसका जब डिया रहा है विल्कुर सही है चलिए नेस कोशन आपसे पूछा गया है यहां पर आपसे पूछा यहां पर जिसे जान ही है तो जा में डबल की मातरा हो जाएगी नी में छोटी की मातरा आपकी हो जाएगी गव में आपके कह सकते हैं और की मातरा आपकी सिंगल हो जाएगी री में छोटी मातरा हो जाएगी अनुकूल में आपका छोटा हो जाएगा नू में छोटा हो फ्रकास आपको मत्रा लगानी दोटषा हैए ना, हाँको सब्सक्राइब दोटषा कि रतर जाएगा, तो आपको निकलेंगे 13, था है, यह ग्यारा है, यह तो आपके 13 होंगे, तो आपके 13 होंगे तो आगे यह सो घाहे, 13 होना, जब आपके पहले और तीसरे में ग्यारा ग्यारा मत्रा होती है उसे हम लोग सोर्था बोलते हैं ठीके क्योंकि दोवे का उल्टा ही सोर्था होता है ठीके समझ में आगे ना तो इस प्रकास से आपको मत्रा लगाना है तो जिसका जवाब यह आया है बिल्कुछ सही है इसमें आपका सोठा है सोठा क्या होता है दोहे का उल्टा होता है चलिए अगला जवाब आपका है आपर निम्न में से संयुक्त वाक के चैन कीजे यहाँ पर आपसे पूछा है संयुक्त वाक के कौन सा है संयुक्त वाक के में यह हमने आपको कुछ बताया था यहाँ पर देखो और सब्दिया मिल गया आपको मिल गया ना? 30 परकास से ए नमबर आपका यहाँ पर जो हो जएगा यह आपका सही सईयुक तबाकिया जिसका जवाब ए आया बहई वही सही है ठीक है? ऑप्सन आपका ए सही होगा चलिए अगला जवाब है आपर महादेवी वर्मा को किस पुस्तक पर ग्यानपीट पुरुषकार मिला था बताए भई महादेवी वर्मा को किस पुस्तक पर ग्यानपीट पुरुषकार मिला था 30 का जवाब क्या हो जाएगा भई तो भई 30 का जवाब महा दिवी वर्मा को किस पुस्तक पर ग्यान पीट पुरुषकार मिला था सही है option right आपका बिल्कुल सही है D नमबर आपका यामा के लिए मिला था ठीक है option right आपका D हो जाएगा यामा के लिए महा दिवी वर्मा को ग्यान पीट पुरुषकार प्रदान किया गया था लिखा जाता है किस प्रकासी अभ्यस्त अभ्यस्त लिखते हैं कि अभ्यस्त लिखते हैं पर जिसका जवाब C आ रहा है बिल्कुल सही है ठीके C जवाब बिल्कुल सही है चलिए नेस कोशन आप से एकला पूछा गया है कराब से मूल अकर्मक धात्वों के साथ प्रत्य जोड़कर बनाएगे किरिया धात्वे क्या कहलाती हैं बताया था हमने आपको ये भी कोशन बताया था मूल अकर्मक धात्वों के साथ प्रत्य जोड़कर बनाएगे किरिया धात्वे क्या कहलाती है वेरी गूड जिसका जवाब यहाँ पर से आया है बिल्कुल सही है साधित सकर्मक धात्वों ठीके मूल अकर्मक धात्वों के साथ जब प्रत्य जोड कर बनाए जाती है तो किरिया आपकी साधित हो देती जैसे मालो होता है ना हमने आपको होता है था कराना और इसी में जोड़ जाए वाना तो करवाना तो यहाँ पर किरिया के साथ अगर प्रत्य जोड देती है तो आपकी क्या बजनती एक है चले यहां पर आपको उताने सकल और सकल का सकल बदाई क्या हो जाएगा 30 का जवाब मिला भी अभी प्रस्ट में आपको तो दो सकल मतला होता है संपोड और इस सकल मतला मतला ना तो ना तो अंसर जिसका जवाब c आया है, बिल्कुल सही है ठीके, very nice option c चलिए, next question आपसे पूछा गया है आपर हिंदी सब्दकोष में छा का करम किस वर्ण के बाद आता है हिंदी सब्दकोष में छा का करम किस वर्ण के बाद आता है 34 का जवाब दीजी वही 34 का जवाब यहाँ पर आपका होज़ेगा very nice option rate आपका यह होज़ेगा का होज़ेगा ठीके का के बाद आपका आता है का इसके बाद आपका च्छावण आता है ठीके सहीए चलिए अगला जवाब दीजिए यहाँ पर हडवती बूली है हडवती बोली है बताइए कहां की है हडवती बोली 35 का जवाब दीजे हडवती बोली कहां की है 35 का जवाब यहां पर आने शुरू हो गये है और यहां पर जवाब बिलकुल सही आ रहा है बिलकुल सही है जो आपकी पूर्वी राजस्थान की बोली है मिल्कुल सही है पूरवी रजस्थान की है ठीके पूरवी रजस्थान मिल्कुल सही है जैसे आपकी बूंदी, शापुर, उदायपुर, कोट़ा आदि में आपकी बूली आती है चले आगला जवाब यहाँ पर पूछा गया है question कर आप से दिए गए विकल्प में आपके पर्याय आपको बनना है पर्याय वचिस अब होत आए चिरणतन का चिरणतन का पर्याय बताना है और यहां पर जवाब आ रहे हैं सभी के बिलकूर साहिए इसी प्रकाल से जवाब आना चाहिए चिरणतन का हो जाएगा शाष्वात option चले को सहंच आपसे पूछा गया है कैड़ आप से यहाँ पर समास बताईए भर पेट में समास बताईए भई भर पेट में समास कौन सा है और यहां पर मिलकुल सही है थे पेट भर विगरा करेंगे तो पेट बर जो कि आपका अब ब्याई भाव समास है अब ब्याई भाव समास ठीक है प्रथम पाद आपका समास के सकते हैं आपका प्रथम पाद मेन होता है आपका इसका ठीक है चले इनिस कोशन काते हैं कोई आपसे सुद्दवाग के छाटी है यहाँ पर आपसे सुद्दवाग छटा रहा है भई बत स्बैंक कैस्ञ ए help के साथ समय दिया है यहां पर दिखें से नंबर उस संबैं में प्राथा काल का अ सी किसका जवाब आए बिलकुल सही है ठीक है देखो यहां पर सबेरे समय के समय सुवह तो अलेडी समय थी आप ज Carrie 왜 ilhost sir समय क्यों दिया गया देना चाहिए नजा सी नंबर जिसका जवाब है बिल्कूर सही ‫ह अगला जवाब दीजे अगला जवाब यहां पर आ गया है सुछास्त का संचित संद्विछेत संप्छेत का संचित संद्विछेत भाई आप लोगशाड़े आठ विये से लाइब आया करिए नो बज़े आप जुड़ा करते हैं चलिए 49 का जवाब 49 का जवाब यहाँ पर जवाब का सही हो जाएगा very nice option rate आपका भी हो जाएगा सत धन सास्त्र सचास्त हो जाएगा सत धन सास्त्र इसमें ब्यंजन संदी है और इसमें कैसे क्या सिकते हैं ता ए मसा मिलकर आपका आधाच्चा और च्छा बन जाता है ठीके ता ए मसा मिलकर चलिए next question का आते हैं एक question आपका अगला है हिंदी खडी बोली किस अबबरंdь से विक्सित हुई है हिंदी खडी बोली किस अबबरंdь से है ठीक है वेरी नाइस ऑप्सन राइट अप का भी सौर सेनी अप्रंस से है इसमें देखो सौर सेनी में आपकी आती है पर्ष्मी हिंदी राजस्थानी और या जो बरजभास वगएरा इससे आपकी निकल के सबाई है ठीक है तो भाई यहाँ पर के सकते हैं साधे नो बजे आते हैं आप लोग आया करिए अपने टाइम से 40 state Works चलिए याँ पर टेस्ट कने हैं जो आपका ज्यादा ज्यादा क्रानेनिक प्रयास करा रहे हैं पेपर आपका हो सकता है कि पास में आ जाये चलिए यहाँ पर आपका पूछा गया है को कई से लिखना है ठीक है तो करम से हमने छोड़ दिया था इसमें आपको सौर करा देते हैं देखो यह आपके अपने स्थान पर रहेगा पहले स्थान पर 6 आपके अपने स्थान पर रहेगा जो भी परिवर्तन आपका हुआ है वो आपके या, रा, ला, वा में हुआ है ठीके और अगर इसमें से क्रम किया जाए तो आपका बनेगा ये जो आपका है ये दूसरे स्थान पर आ जाएगा ठीके फिर इसके बाद देखा जाए तो ला आपका ये तीसरे स्थान पर आएगा और फिर इसके बाद देखें तो रा आपका चौथे स्थान पर और आपका पांच वेस्तान पर अब एक दो तीन चार पांच छे इस क्रम में आप पढ़िये तो आपको अंसर मिल जाएगा कैसे मिलेगा छोटे छोटे कार वा उनके छोटे छोटे रहस आपको उतकरश्ट सफलता दिला सकते हैं ठीक है और आपकी लोपरीता को सरोच सिखर पर आ आदमी जो कल आया था आज भी आया है यहां पर आपसे पूछा है उपवाग के पैंचानिये उपवाग के देखो जो आसित उपवाग की विशेशन की विशेशता बेवहरित करते हैं उन्हें विशेशन उपवाग केते हैं यहां पर जो आपका है वो आपका है बी नंबर बिसेशन उपाँ आके ठीके बिसेशन उपाँ आके हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजिए आपर कोशेर आपका पूछा है फूल का परयावाची चिन्नित कीजिए फूल का परयावाची थोड़े फास्ट रहिए भाई फास्ट रहिए फूल का परयावाची तीन का सकते हैं आपका कुसुम भी होता है ठीक है सुमन भी होता है पुस भी होता है पहुप भी होता है ठीक है डी नमबर आपका हो जाएगा चली अगला जवाब दीजे निम्लिकित में से संकर सब्द कौन सा है संकर सब्द कौन सा है फोर का जवाब क्या हो जाएगा संकर सब्द संकर सब्द देखें संकर सब्द जो आपसन आपका हो जगा D चुगल खोर जिसका जवाब D आ रहा है वो आपका सही हो जगा चुगल खोर देखो संकर सब्द आपका कह सकते हैं हिंदी दो भासाओं के सब्दों आता दो भासाओं से मिलकर जो बनती है सब्द वो आपका संकर सब्द कहलाता है ठीके चुगल और आपका कह सकते हैं खोर दो सब्दों से मिलकर बना है D-Number अगला है याँ पर रिजुका विलोम बताइए रिजुका विलोम अंसर दिग गया होगा रिजुका विलोम आपका वक्र होता है D-Number आपको से होजएगा वक्र होजएगा ठीके हमने अबर गध्यtek के प्रश्शन छोड़ दिया है आप लोग परेशान मत हो ये गध्यांस को हम इन्वाल कर देंगे चलिए कन्नड का संबंद किस भासा परिवास से है कन्नड का संबंद किस भासा परिवास से है नाइन का जवाब दीजी भई यहां पर नाइन का जवाब यहां पर option right option right विलकुल सही है द्रामिड भासा परिवास से है याद रखिए कन्नड का सम्मंद द्रामिड भासा परिवास से है द्रामिड भासा परिवास से सम्मंदी तरने भासा है तमिल होती है तेलगू होती है मले आलम होती है करनड करनाठक राज्यात की भासा है ठीक है बी नमबर आपका सही है चलिए अगला जवाब दीजे राम आम खाता है इसमें से आप से पूछा है कौन सा वाच है राम आम खाता है राम आम खाता है में आपका क्रत्वाच हो जाए हैं जिससे ज्यात होता है कि वाकि का उद्देश किरिया का करता है ठीक है तो इस प्रकास से हो जाएगा आपका राम आम खाता है आम कौन खाता है राम खाता है ठीक है तो आपका क्रत्वाच हो जाएगा चलिए नेस कोईशन का आते हैं चलिए नेस कोईशन के जवाब दीजे राम ब्रच बेनी पूरी की रचना माटी की मूर्ती किस साहित्तिक विधा से सम्मंदित है माटी की मूर्ती किस साहित्तिक विधा से सम्मंदित है जवाब दीजे भई यहाँ पर सभी लोग 12 का जवाब यहाँ पर आने शुरू हो गया है और यहाँ पर विल्कुल सही है, option right आपका A हो जाएगा, यह आपकी रेखा चित्र, ठीके, जो आपकी राम ब्रच वेनी पुरी की रचना है, माटी की मूर्ते, यह आपकी रेखा चित्र साहित्तिक विदा से संबंधित है, ठीके, हो गया ना, यह नमबर आपका सही हो तेरह का जवाब क्या हो जाएगा भई, यहाँ पर बेमेल क्या है, घर दिया है, प्रिजन दिया है, परिवार दिया है, बच्चे, देखो परिवार, प्रिजन, बच्चे, यह तो एक है, लेकिन घर आपका यहाँ पर अलग हो जाएगा, ठीके, समझ गए, क्योंकि यहाँ गर क्या है आपका निर्जीव है और अन्य सब्दा आपके परिवार प्री यह आपके सजीव है ठीक है इस प्रकार से जिसका जवाब यह आया है बिल्कुल सही है चलिए अगले की जवाब दीजिए यहां पर अगला आगया है यहां पर आपको बेमेल यहां पर भी पूछा है बेमेल आपसे पूछा है समस्या, खेद, कठिनाई, जतिलता, यहां पर जवाब आरहे हैं और झेक़ा खेद, खेद आपका यहां पर बिलकुस सही है, खेद, बेखो कठिनाई, समस्या, जतिलता एक समान है, और यहां आपके एक ही आर्था बताते हैं, जबकि खेद आपका अर्थालक बताएगा ठीके जिसका जवाब B आया है बिल्कुल सही है अगला जवाब दीजिए यहाँ पर कोच्छन आपका पूछाए बहुवरी समास को उधारण कौन सा है जवाब दीजिए भाई पंदरा का जवाब बहुबरी समास मिलकुल सही है option right up का यहाँ पर C हो जाएगा चतुर भुज ठीक है बहुबरी समास में पूर वा उत्तरपत कोई वीव कह सकते हैं प्रदान नहीं होता है बनने वाला तीसरा प्रदान होता है यहाँ पर चतुर भुज अथाच चार भुजाएं हैं जिनकी अथाच विश्णु भगवान को बुलते हैं ठीक है न option right up का C हो जाएगा चलिए अगले का जवाब दीजिए यहाँ पर आपको मिलान करने को आगया है फिर से यहाँ पर आपको मिलान करना है यहाँ पर आपको यह तो पहला आपका अपनी जगा fix रहेगा 6 भी अपनी जगा fix रहेगा ठीक है अब आपके अंतर आपके यार अलावा में है और किस प्रकास सी करना है यहाँ पर देखो यहाँ पर जो वगवा है इसको आप दो माल लीजिए ठीक है और इसके बाद अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ को आप लोग 3 माल लीजे और आपको ला को आप 4 माल लीजे और वारा को 5 माल लीजे अब इस क्रम में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुश समझ में आएगा 1 से स्टार करके इंड में आपको 6 में आना है तो जवाब से आया है बिल्कुश सही है और ऐसे प्रस्णू को इतनी आसानी से लगा लेना और कम समय से लगाने बहुत ही बढ़िया है ठीके चलिए अगला जवाब दीजे भूधर्व का संदिविच्छेद क्या होगा सत्तरा का जवाब भूधर्व का संदिविच्छेद क्य क्या हो जाएगा ऑप्शन राइट वेरी नाइस आपका बी हो जाएगा भूधर्व ठीके यह आपका हो जाएगा भूधर्व हो जाएगा यहां पर उ और चोटा उ बड़ा उ मिल जाता है ठीके दिरिश्वर संदिविच्छेद क्यों चलिए अगला जवाब दीजे यहां पर भाई नागरी प्रिचाडी सभा की स्थापना किस युग में होई थी नागरी प्रिचाडी सभा की स्थापना किस युग में होई थी अठारा की जवाब दीजिए वेरी नाइस सही है जवाब बिलकुल सही आ रहे हैं और यहां पर नागरी प्रिचाडी सभा की स्थाप हुई थी ठीके जिगो भारतिंद यूग इसलिए माना जाता है क्योंकि इसकी स्थापना 1885 सिन्न उननीस वितक माना जाता है और इसलिए अपका भारतिंद यूग हो जाएगा ठीके चल्ट है नेस कोसिन कहते है को इसोदा में प्रिवक्त संदी कौन सी है यसोदा यसोदा में तो भाई यसोदा में कौन सी हो जाएगी यहाँ पर यसोदा में किसी का स्वर भी आए किसी का बेंजन एक जवाब दीजे यहाँ पर विसर्ग होगा यसोदा होगा यहाँ पर देखे विसर्ग संदी जिसका जवाब C.I.I. बिलकुछ सही है इसका जो अंसर आपका हो जाता है वो आपका यसाँ बन जायता है यसोदा में है यसाँ दंद आपका दा हो जाएगा यसोदा यसाँ दंद किसी भी आकरांत के अंत में विसर्ग हो जैसे आपका मना है यसाँ इसमें आपकी विशार को संदी होती है जिसका जवाब सी है विल्कुल सही है और जिसको नहीं आ रहा है वो आपका बेस देखना पड़ेगा भाई बेस देखिएगा तभी कंप्लीट होगा चली अगले जवाब दीजे निमलिकी सब्दों में से कौन अनुकरणात्मक सब्द है कौन अनुकर अनुकरणात्मक सब्द है आपर डी नमबर यहां पर दिया है खड़खड देखे भोला ना तिवारी देशत सब्दों के दो अरगू में अरखते हैं ठीक है यहां पर आपका अंसर आपका डी हो जाएगा जैसे भड़बर खड़खड दमदम हड़ःड धरड़ड हैं चट असुद्ध वर्तिनी आपसे पूछा है 21 का जवाब क्या हो जाएगा भई 21 को ऑप्शन राइट 21 का यहां पर आपका पूछा है आसुद्ध देखो दिया है साद सून्ने सांसारिक और हस्ता छेप तो भई हस्ता छेप ने होता हस्त छेप होता है इसमें से बड़ाता नहीं होगा छोटाता होगा हंस्त छेप होगा जिसका जवाब आपका डी है बिल्कुल सही है डी वाला सही है जवाब बिल्कुल सही है वेरी नाइस चलिए नेस कोशन कीर सब्द का अर्थ क्या है कीर सब्द का अर्थ क्या है कीर सब्द का अर्थ बताई है आपर कीर सब्द का अर जिसे बयालिया है कस्मीर दिस का एक नit नाम भी है कस्मीर का एक निवासी होता है कई अर्थ भी होते हैं तेशका अंसार आपका बनता है संधी और आपसन आपका यहाँ पर कहीं hoगा, आपसन आपका यहाँ पर दी है, बिलकुल सही है, समीपोर्ती वर्ड़ों के मेल से आपकी संधी बनती है और सब्दों के मेल से समास बनता है, ठीक है, चलिए अगे रहा कहजवाब दीजिये के आपके दिए गए ठीके आपको yokka biloom क्या हो जाएगा ये बताना है yokka biloom yokka biloom सबी लोग ज़वाब दीजै भाई option right बिल्कुल सही है D number जिसका जवाब D0 आ रहे है बिल्कुल सही है yokka biloom आपका भोग हो जाएगा D number आपका सही हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजे उसका उत्तरी उस पर बहुत जचरा है उसका उत्तरी उत्तरी का अर्थ होता है उपर पहना जाने वाला या रखा जाने वाला वस्त्र और इसका बिलूम होज़ेगा जो नीचे कह सकते हैं अधो वस्त्र तो यहां पर उत्तरी का अर्थ आपका ह यह हो जाएगा त्रिक है जिसका जवाब भी आ paycheck है बिल कुल साही है क्योंकि उत्तरीक आर्थ होता है पैना जाने वाला उपर पैने वाले जाने वाला या कसे उतीम रखने वाला वज़्त होता है ठीकंगे चलिए अगला question आपका है जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचे करने के लिए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं जो भाव मन में थोड़े ही समय के लिए अल्पकाल होते हैं उनको क्या कहते हैं पढ़ाया वेम ने पिछले वीडियो में मिला था ये question very nice बहुत सही जवाव आपका यहाँ पर संचारी भाव ठीके संचारी भाव होते हैं उनकी संख्या आपकी 33 मानी आती है ठीके यह बहुत ही कम समय के लिए आपके वोते हैं आपके आउत्पन होते हैं ठीके आते हैं फिर चले जाते हैं तदकाल तो आपका मैं मनुस में मानावता देखना चाहती हूं यहाँ पर आपका उसने देवता बनाने में मेरी इच्छा नहीं यहाँ पर आपका जो कह सकते हैं उचित ब्रियों नहीं हुआ वो तो सही है बहुत दूर दूर बहुत दूर से आ रहे हैं अच्छा सुनो सुनो वह गा रही है यहाँ पर देखो यह जो आपका गलत है सुनो सुनो यहाँ पर आपका जो होगा सुनो कॉमा होगा ना कि आपका संबोधन होगा सुनो सुनो यहाँ पर भी आपका कहसे किती यह नहीं होगा कौमा यहां पर लगेगा सुनो सुनो वह गा रही है ठीके इस प्रकास से अंसर आपका C होना चाहिए था जब कि यह गलत दिया है 27 के जवाब गलत है चली अगला है, मतलब कि अंसर जवाब का हो जाएगा C नंबर आपका सही हो जाएगा 27 के जवाब आपको हो जागा C नमबर चलिए next question question आपसे पूछा गया है सुमित्रा में प्रत्य होगा 28 के जवाब तो अंसर आपको दिग गया है सुमित्रा आ हो जाएगा यहापर देखो सुमित्र आपका अंसर नहीं करेगा बड़ा आप जुड़ा है इस प्रकाश सुमित्रा आप रत्य लगनिस बन जाएगा ठीके चलिए next question अब वस्तित वागे खंडों को क्रम वागे बनाईए फिर से आपको यहापर क्रम आ गया वई 29 में आप कैसे लिखेंगे भारती यह बिना हिंसक विरोत के तीसरा से स्टार्ट करें इसे माल लें एक फिर इसके बाद और इसको माल लेते हैं आपका दो माल लेते हैं ठीके फिर इसके बाद कैसे मानते क्या है कैसे सकते हैं कि जुक क्रम आएगा पहले आपका तीसरा आएगा ठीके फिर आपका चोथा केटा है गा और चोथेगवाद आपका पहला आएगा अभिसकर से दिखे अर पहला है यह प्रकास से बने अनुमान का भी सेशन होगा है यह ह diffumn ये अनुमान का भी सेशन होगा क्या हो जाएगा भाई अनुमान का अनुमानित और अनुमित देखे डी इसका जवाब A भी होगा और आपका B भी होगा ठीके दोनों या अपका हो जाएगा दोनों आपका सही हो जाएगा इसमें से ठीके दोनों सही आपका जवाब हो जाएगा यहां पर देखिए A और आपका B दोनो चलिए अगला कोश्चन के आते हैं कोश्चन आपका है जैसी द्वारा रचित पदमावत निम्से क्या है जो पदमावत है जैसी की द्वारा रचित की गई है तो पदमावत है क्या वक्रोक्ति है या अन्योक्ति है यह कह सकते हैं समासोक्ति है या आपका रूपग है तो याद रखिए जो आपकी जैसी की दोरा रचित पदमावत है वा आपकी क्या है आपकी या आपकी समासोक्ति है ठीक है समासोक्ति है समासोक्ति ठीक है चलिए अग हमारी दुग्द साला में सुद्ध गाय का घी बिकता है मिलावट सिद्ध करने पर 5,000 रुपय का पुरुषकार टापते करें कोई तुरुट नहीं है भाई तुरुटी मिल गई है नहीं मिली अभी तक मिल गई है सुद्ध क्या होना ची हमारी दुग्द साला में गाय का लगा दिया यहां लगाना चाहिए था तो अंसर आपको यहां पर एक अलत आपका लिखाड़ा ठीके समझ में आ गया ना क्या उन्ची हमारी दुख्दसाला में गाय का सुद्धगी विखता है चलिए अगला जवाब दीजिए यहां पर कोश्चन आपका पूछा गया है आप कभी नमबर जिसका जवाब आ रहा है मिलकुल साहिए 33 को उप्सन राट अपका ए हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजिए यहां पर कोश्चन आपका पूछा गया है कभी इत्तरी किस प्रकास से सही लिखेंगे कभी इत्तरी बताइए यहां पर आपको कभी इत्तरी ब प्रकास से ठीक है बी नमबर बी नमबर आपका हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजिए यहां पर केदा साहि आप आपको करिए शुरू ठी जवाब आप दी यहां पर जुत्ति की मात्रा है है आपकी इत्ती की मात्र आपकी नहीं चड़ेगी शुरूत लिपी छोटी पी होगी देखो इसमें दोनों में डिफरेंस मिलना होगा मिलना है दिख गया अंतर मिल गया चलो 35 के जवाब D अगला जवाब दीजिए यहां पर कहरा आप से ठगू सेट तो बहुत ही दुस्चरित रवेकती हैं यहां पर आपको दुस्चरित का जवाब देना है दुस्चरित किस प्रकास से लिखते हैं 36 का जवाब 24 और पोर्शन आपके बाकी है हाँ ठगू सेट को बहुत ही दुस्चरित ब्यक्ती है बाई अब वीडियो को लाइक कर दीजिए इतने लोग आपका आ गए है और वीडियो लाइक कर दिया करिए भाई साड़े आट बजे से लाइब आया करिए साड़े आट बजे से आपकी क्लास से अलोग होती है ठगू सेट तो बहुत ही दुस्चरित रहे 36 का जवाब बिलकुल सही और यहां पर जो C है बिलकुल सही हो जाएगा C नमबर आपका जो सही है बिलकुल सही है C नमबर जिसका जवाब रहा है बिलकुल सही है चलिए अगरा जवाब दीजिए जस दूला तस बनी बराता कहावत का अर्थ बताइए जस दूला तस्बनी बराता का कहावत का अर्थ क्या होगा जस दूला तस्बनी बराता 37 का जवाब कैसा भाई जैसे कुद वैसे साथी सही है बिल्कुल सही है बी नमबर जैसे कुद वैसे बराता जो आपके साथी है ठीके, बी नमबर आपका सही हो जाएगा चलिए अगला जवाब दीजिए यहाँ पर अंधेर नगरी का अर्थ क्या है? अंधेर नगरी का अर्थ क्या है? अंधेर नगरी का अर्थ 38 का जवाब 38 का जवाब आपका यहाँ पर अन्याय की नगरी सही है अन्याई कि न अंदेर नगरी, चोपट राजा टके सेर वाजी टके सेर खाजा है नटेर नगरी, जहां अन्याई होता है बी नमबर को हो जेगा चलिए अगला जवाब आपका पूछा क्या है उट्डैन का संदिविच्छेथ ہوगा उटड़यन very nice option right सही आ रहे हैं काफी बच्चों के सही आ रहे हैं लेकिन कुछ बच्चे तो बस तुक्काई मार रहे हैं उटड़यन का संद्विछेद उतधन ड़यन option A हो जाएगा उतधन ड़यन ये इस प्रकास से बनेगा उतधन ड़यन option आपका A हो जाएगा चलिए और यहाँ पर देखते हैं जो कि last question आपके लिए आ चुका है रीती प्लस अनुसार की संदी विछेद रीत धन अनुसार की संदी क्या होगी रीत धन अनुसार की संदी को मिला दीजी भाई last question सभी का जवाब आना चाहिए बिलकुर सही रीत अनुसार की संदी क्या बनेगा भाई रीत अनुसार भाई रीती तो लिखाए है जो बोल रहा होगी है C number देखे इसका जवाब आपका C हो जाएगा ठीके यहाँ पर आपका C जवाब हो जाएगा जो छोटी है और आपका जो आपका कह सकते A है यह आपकी यह हो जाएगा यह आपकी यर्ण संदी है यर्ण संदी है ठीके तो अब आपको कह सकते हैं आपके दोसो एक प्रेक्टिस सेट में लगबग हमने आपके काफी कुछ सावल करा दिया है पिछले वीडियो देखते जाएगे और जो पूराने वीडियो आपके हैं उनको अपने दूसरे चैनल Online exam mission में भी आपके रिवाइश करा रहे हैं तो आप Online exam mission में आप Online exam mission जो कि दूसरा चैनल वहाँ पर भी आप देश सकते हैं, रिवायस आपके कराय जा रहे हैं, यो काफी दिन पहले डाले जा चुके हैं, वहे रिवायस ब्हुत कराय जा रहे हैं, ठीके? अनला